देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, जिस प्रकार एक सौ सैंतालीस का संबंध एक सौ बाईस से है तो उसी प्रकार एक सौ अंठावन का संबंध किससे होगा? वीडियो को रोकिएगा और बनाने की कोशिश करिएगा, ठीक है। मतलब एक सौ बयालीस को एक सौ सैंतालीस को क्या करें कि एक सौ बाईस आएगा, सेम वैसा ही इसको भी करके नाना है ना। देखिए इसमें कुछ भी नहीं किया गया, मैं इसे डायरेक्ट सॉल्व कर ही देता हूँ। एक सौ सैंतालीस में क्या किया गया, पचहत्तर जोड़ा गया। अगर हम इसमें अपना से पचहत्तर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ बाईस, जो कि देखिए यहाँ पर दिया गया है। अगर एक सौ अंठावन में अगर हम उसी प्रकार पचहत्तर अगर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह के तीन हासिल एक, सात पाँच बारह एक तेरह के तीन और एक एक हासिल लिया दो, देखिए दो सौ तैंतीस आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए सी में है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएंगे। तो दोस्तों यार आपका दूसरा क्वेश्चन, पाँच का संबंध देखिए एक सौ चौबीस से है तो उसी प्रकार सात का संबंध किससे होगा? उत्तर कमेंट में बताने की कोशिश करिएगा, ठीक है। इसका पाँच को क्या करें कि एक सौ चौबीस आएगा, देखिए देखते के साथ आंसर पता चल रहा है। अगर पाँच का क्यूब अगर किया जाए तो पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस होता है और माइनस एक कम कर देंगे अपना से तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौबीस। एक सौ चौबीस देखिए दिया गया है, सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे तो आ जाएगा। सात का अगर देखिए <clears throat> cube किया जाए तो सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस होता है, माइनस एक कम कर दीजिए उसी प्रकार तो तीन सौ बयालीस हो जाएगा। तीन सौ बयालीस देखिए दिया गया है बी ऑप्शन में, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ए रहा आपका तीसरा क्वेश्चन, पाँच का संबंध देखिए एक सौ पच्चीस से है तो उसी प्रकार आठ का संबंध किससे होगा? ये तो दोस्तों और ही सिंपल है, कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जिसको स्क्वायर और क्यूब याद होंगे तो आसानी से सोल्व कर पाएंगे। पाँच का क्यूब कोई बता देगा भाई, भाई पाँच का क्यूब देखिए एक सौ पच्चीस होता है तो आठ का क्यूब कितना होगा, इसका आंसर कितना होगा कमेंट में बताने की कोशिश करिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये देखिए चौथा सवाल, उनचास का संबंध देखिए एक सौ तीस से है तो उसी प्रकार अठहत्तर का संबंध किससे होगा? मतलब उनचास को क्या करें कि एक सौ तीस आएंगे। देखिए इसमें कुछ भी नहीं किया गया है। उनचास के अगर दोनों संख्या को जोड़ा जाए अगर तो कितना हो जाएगा, नौ चार हो जाएगा तेरह, और तेरह में क्या करिए ना अपना से दस से गुना कर दीजिए तो तेरह दह में हो जाएगा एक सौ तीस। एक सौ तीस देखिए दिया गया है, सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे। अठहत्तर के अगर दोनों संख्या को जोड़ा जाए तो सात आठ सात कितना हो जाएगा पंद्रह, और उसी प्रकार दस से गुना कर दिया जाए तो पंद्रह दह में डेढ़ सौ। ऑप्शन नंबर देखिए सी में है, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
तो दोस्तों ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन। वीडियो रोकिएगा और बनाने की कोशिश करिएगा। चौदह का संबंध देखिए एक सौ इक्कीस से, चार सौ इक्कीस से है, तो उसी प्रकार ऑप्शन में से कौन आएगा, कौन होगा, उसी प्रकार बनाइएगा, ठीक है। आप लोग वीडियो रोककर चलिए मैं इसे सोल्व करूंगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या किया गया है, चौदह चौदह का देखिए क्या किया गया, रुकिए थोड़ा, देखिए क्या किया गया। चौदह के जस्ट आने वाला संख्या क्या होता है, पंद्रह, तो चौदह का स्क्वायर और पंद्रह का स्क्वायर, ठीक है। इनको करिए तो करके और आपस में जोड़ेंगे तो आ जाएगा। एक सौ छियानवे होता है ना चौदह का स्क्वायर, और दो सौ पच्चीस होता है पंद्रह का स्क्वायर। अगर आपस में जोड़ा जाए दोस्तों तो हो जाएगा चार सौ इक्कीस। चार सौ इक्कीस देखिए दिया गया है। सेम लॉजिक करेंगे, ऑप्शन में कौन सा मतलब ले कि सेम बन जाएगा। अगर देखिए ए ऑप्शन को अगर लिया जाए तो आंसर आ भी सकता है, ठीक है। देखिए क्या किया गया, ग्यारह के आने वाला संख्या बारह, ग्यारह के स्क्वायर एक सौ इक्कीस, बारह के बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस। अगर साथ में अगर जोड़ा जाए तो कितना हो जाएगा, दो सौ पैंसठ, ठीक है। देखिए दो सौ पैंसठ दिया गया है, यानी इसका ए ऑप्शन सही होगा, बाकी सब गलत होंगे, चेक कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ए रहा आपका छठा क्वेश्चन। पंद्रह का संबंध देखिए एक हज़ार एक सौ पच्चीस से है, तो उसी प्रकार अभी सेम बताया था पांचवा क्वेश्चन, वैसे ही बनाना है, ठीक है। कौन सा होगा ऑप्शन में से बनाइए तो, तो देखिए मैं इसे चलिए डायरेक्ट सोल्व कर ही देता हूँ, ठीक है। आप लोग कोशिश कर लीजिएगा। क्या किया गया ना, पंद्रह का क्यूब किया गया, पंद्रह का क्यूब होता है तैतीस सौ पचहत्तर, और अपना से अगर हम तीन से भाग करेंगे तो कितना बार में कट जाएगा, देखिए तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, और तीन दूना के छः और तीन चौक तीन पचे पंद्रह। देखिए ग्यारह सौ पच्चीस, ग्यारह सौ पच्चीस देखिए दिया गया है। ऑप्शन में से कौन सा ले ताकि सेम लॉजिक हो जाए, चलिए बताते हैं। देखिए इसमें क्या किया गया है, अगर देखिए ऑप्शन नंबर डी को अगर चेक करते हैं सबसे पहले ए हो सकता है, ठीक है। बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस ना, और क्या करेंगे उसी प्रकार तीन से भाग लगाएंगे तो कितना बार में कट जाएगा, तीन पचे पंद्रह, तीन सते इक्कीस, तीन छः अठारह। देखिए कितना बार में कट गया, पाँच सौ छिहत्तर बार में। देखिए पाँच सौ छिहत्तर नाना भी था, यानी इसका डी ऑप्शन सही होंगे, ठीक है।
ये रहा आपका सतवा क्वेश्चन, तीन सौ छब्बीस का संबंध देखिए बीस से है, तो उसी प्रकार दो सौ पच्चीस का संबंध किससे होगा? बनाइएगा आप लोग वीडियो रोककर, ठीक है। देखिए दोस्तों कुछ भी नहीं किया गया है, इतना बड़ा नंबर, कोई सोच रहे हैं इतना बड़ा नंबर से इतना छोटा कैसे लाया जा सकता है, लाया जा सकता है, बहुत सिंपल है। देखिए कैसे इसमें सॉल्व किया गया है, कैसे बनाया गया है। देखिए तीन सौ क्या किया गया, तीन सौ छब्बीस के ना अगला और पिछला संख्या को क्या किया गया, आपस में गुना कर दिया गया, तो कितना हो गया छः त्रि अठारह, ठीक है। और बीच वाला संख्या को क्या किया गया, जोड़ दिया गया, टोटल कितना हो गया बीस, ठीक है। बीस देखिए दिया है, सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, क्या करेंगे, अगला और पिछला संख्या को आपस में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दूना का हो जाएगा दस, और बीच वाला संख्या को क्या करना है, जोड़ लेना है, दस दो बारह हो जाएगा। बारह देखिए डी ऑप्शन में दिया है। ये रहा दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन, बयालीस का संबंध देखिए बीस से है, तो उसी प्रकार यहाँ पर भी देखिए सतासी का संबंध एक सौ तेरह से है, तो उसी प्रकार अड़सठ का संबंध किससे होगा। प्रश्नवाचक के स्थान पे क्या भरा जाएगा ऑप्शन में से, कमेंट में बताने की कोशिश करिए, ठीक है। चलिए इसे सॉल्व भी कर देता हूँ, बहुत सिंपल है दोस्तों। देखिए बयालीस से बीस कैसे लाएंगे, अगर हम बयालीस के दोनों संख्या को अलग अलग स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, दो का स्क्वायर चार, आपस में जोड़ेंगे तो सोलह चार बीस, बीस देखिए दिया है। सेम इसमें भी करके देखते हैं, आठ सतासी के दोनों संख्या को अलग अलग स्क्वायर किया जाए तो कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ, सात का स्क्वायर सात सत्ते उनचास, आपस में अगर जोड़ेंगे तो आ जाएगा एक सौ तेरह, एक सौ तेरह देखिए दिया है। सेम इसको भी करिए और आंसर आ जाएगा। थोड़ा मिटा देते हैं, जगह नहीं है। ओके, क्या करेंगे, अड़सठ के दोनों संख्या को अलग अलग स्क्वायर किया जाए तो कितना हो जाएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस, आठ का स्क्वायर चौंसठ, आपस में जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, छः चार दस के जीरो हासिल एक, छः तीन नौ एक दस, छः तीन नौ एक दस ना, यानी सौ हो जाएगा, ठीक है। जो कि ऑप्शन नंबर देखिए डी में है, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ Resoning analogy, number analogy question reasoning का, जो कि हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताने की कोशिश करिए, ठीक है। फिर मिलेंगे इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।